Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नंबर 14 Class-9 का पार्ट थर्ड। ये इसका लास्ट पार्ट होगा और इसी के साथ ये चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। 62 नंबर तक क्वेश्चन हम कर चुके हैं, 63 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने। परंपरागत आधार पर राजस्थान की जलवायु को कितनी ऋतुओं में बांटा गया है? परंपरागत आधार पर राजस्थान की जलवायु को कितनी ऋतुओं में बांटा गया है? तो देखिए, आपने जब भारत के बारे में पढ़ा था तो आपको पता है, जब मौसम विभाग के अनुसार की बात करी थी तो चार ऋतुएं थी, और जब आपने भारतीय साहित्य के हिसाब से देखा था तो छह ऋतुएं थी। लेकिन राजस्थान के अंदर, राजस्थान के अंदर ग्रीष्म, वर्षा और शीत ऋतु हैं। सामान्य तौर पे कैसी वर्षा है यहाँ पे मौसम है? ग्रीष्म, वर्षा और शीत ऋतु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत मौसम विभाग अनुसार राजस्थान की जलवायु को कितनी ऋतु में बांटा गया है? भारत का जो मौसम विभाग है उसके अनुसार राजस्थान में जलवायु कितनी प्रकार की, कितनी ऋतुएं होती है इसमें? तो ये हैं आपके पास शीत ऋतु दिसंबर से फरवरी तक, दूसरा आपका ग्रीष्म ऋतु मार्च से मध्य जून तक, तीसरा आपका वर्षा ऋतु मध्य जून से मध्य सितंबर तक, और चौथा आपका शरद ऋतु मध्य सितंबर से दिसंबर तक। यानी भारत के मौसम विभाग अनुसार शरद ऋतु और बढ़ती है, जबकि सामान्य तौर पे जो माना जाता है वो शीत, ग्रीष्म और वर्षा ऋतु मानी जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान किस जलवायु कटिबंध के अंतर्गत रखा जाता है? राजस्थान किस जलवायु कटिबंध के अंतर्गत रखा जाता है? तो इसका आंसर है शीतोष्ण जलवायु कटिबंध। यानी हमारे राजस्थान की जलवायु कैसी है? विषम जलवायु है, है ना। तो शीतोष्ण जलवायु कटिबंध के अंतर्गत हमारी राजस्थान की जलवायु आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शीत ऋतु में सामान्यतः राजस्थान में निम्न तापमान वाले क्षेत्र कौन से हैं? शीत ऋतु में जब राजस्थान की स्थिति जब देखते हैं तो जब निम्नतम जो तापमान होता है वो किन क्षेत्रों में होता है? तो वो है आपके सीकर, चूरू, डेगाना, फलौदी और माउंट आबू। ठीक है, सीकर, चूरू, डेगाना, चूरू, डेगाना, फलौदी, माउंट आबू आदि क्षेत्रों में शीत ऋतु में सामान्यतः सबसे ज्यादा कम टेम्परेचर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तर राजस्थान में शीत ऋतु के समय क्या तापमान रहता है? उत्तर राजस्थान में देखिए, राजस्थान में आपको पता है समुद्र से दूरी के अनुसार और बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके ऊपर तापमान निर्भर होता है। तो उत्तर राजस्थान का टेम्परेचर और दक्षिण राजस्थान के टेम्परेचर में अंतर होता है। तो उत्तर राजस्थान का टेम्परेचर शीत ऋतु में क्या होता है? तो वो होता है 12 डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम होता है, जबकि दक्षिण राजस्थान में ये 16 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक होता है। इस चीज़ को आपको याद रखना है और समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में शीत ऋतु काल में शरदकालीन मानसून को प्रभावित करने वाले उच्च वायु दाब वाले क्षेत्र कहाँ निर्मित होते हैं? देखिए, ये कुछ क्वेश्चंस एक्चुअल में ये हर क्वेश्चन, हर लाइन के ऊपर मैंने क्वेश्चन को बनाया है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर केवल पेपर के लिए नहीं होते, ये होते हैं आपके फैक्ट्स को समझने के लिए, आपके कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए। अगर आप इन चीज़ को प्रॉपर तरीके से समझोगे तो आप अगर आपको घुमा फिरा कर भी क्वेश्चन दे दिया गया तो आप उसका जवाब दे पाओगे। तो चलिए देखिए इसको। राजस्थान में शीत ऋतु काल में शरदकालीन मानसून को प्रभावित करने वाले उच्च वायु दाब वाले क्षेत्र कहाँ निर्मित होते हैं? तो कहाँ होंगे वो? आप जानते हैं बेकाल झील और पेशावर के निकट ये एरिया है जहाँ पर सबसे ज्यादा उच्च वायु दाब क्षेत्र निर्मित होता है राजस्थान के अंदर, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में निर्मित उच्च वायु दाब से उत्पन्न पवनें किन के साथ मिलकर मावठ में सहायक होती हैं? राजस्थान में निर्मित जो उच्च वायु दाब होता है उससे जो उत्पन्न पवनें होती हैं किन के साथ मिलकर मावठ में सहायक होती हैं, किन की वजह से मावठ आ जाती है? तो वो है आपकी भूमध्य सागरीय चक्रवातों के साथ मिलकर ये मावठ करने में सहायक होता है ये उच्च वायु दाब, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में मार्च से बढ़ता हुआ तापमान किस माह तक बढ़कर अधिकतम हो जाता है? राजस्थान में मार्च से आपको पता है मार्च से ग्रीष्म ऋतु पड़ना चालू हो जाती है और किस समय जाकर मतलब अधिकतम तापमान किस माह तक हो जाता है, तो हम जानते हैं जून माह तक राजस्थान की भूमि तपने लगती है और सबसे ज़्यादा टेम्परेचर जून माह में देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जून माह में राजस्थान का औसत तापमान कितना होता है? जून माह में राजस्थान का औसत तापमान है वो कितना होता है? तो देखिए जून माह में 30 डिग्री सेंटीग्रेड इसका औसत तापमान होता है, अधिकतम 45 डिग्री से भी अधिक हो जाता है यहाँ पे, है ना। अड़तीस डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ का औसत तापमान रहता है जून माह के अंदर और अधिकतम 45 डिग्री से भी अधिक कुछ क्षेत्रों में इसका टेम्परेचर चला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में ग्रीष्म ऋतु में निर्मित निम्न वायु दाब के कारण चलने वाली धूल भरी गर्म शुष्क हवाएं क्या कहलाती हैं? राजस्थान में ग्रीष्म ऋतु में निर्मित निम्न वायु दाब के कारण चलने वाली धूल भरी गर्म व शुष्क हवाएं क्या कहलाती हैं? ये आप सभी जानते हैं, ये स्थानीय पवन है जिसको लू कहा जाता है, जिसके बारे में आप बहुत अच्छे से परिचित हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्षा ऋतु में सामान्यतः राजस्थान का तापमान कितना रहता है? वर्षा ऋतु में सामान्यतः राजस्थान का तापमान कितना रहता है? तो कितना रहता है? 18 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। 18 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर इस वर्षा काल में रहता है राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में आने वाले दक्षिणी पश्चिमी मानसून की किस शाखा से तुलनात्मक राजस्थान में कम वर्षा होती है? भारत में आने वाली दक्षिणी पश्चिमी मानसून जो होता है उसकी किस शाखा से तुलनात्मक राजस्थान में कम वर्षा होती है? इसका कहने का अर्थ क्या है? दक्षिणी पश्चिमी मानसून कौन सा है? जो अरब सागरीय मानसून है, बंगाल की खाड़ी की जो मानसून है, ये दोनों उपशाखाएं हैं इसकी, है ना? शाखाएं हैं या नहीं शाखाएं हैं दक्षिणी पश्चिम मानसून की, है ना? तो उसके बाद ये पूछा गया है कि उसमें इन दोनों जो शाखाएं बदल जाती हैं उन शाखाओं में से किसमें ज्यादा वर्षा करता है और कौन सी कम वर्षा करता है। तो देखिए हमने इसके बारे में पढ़ा था, अरब सागरीय मानसून जो आता है वो सबसे पहले पश्चिमी घाट में टकराता है और वहीं पर अपनी सारी शक्ति लगभग लगभग खो बैठता है, है ना। तो वो सबसे ज्यादा, जबकि वो बंगाल की खाड़ी से जो उठा हुआ मानसून होता है उसे ज्यादा ताकतवर होता है, ज्यादा वर्षा करने में सक्षम होता है, लेकिन वो जो वर्षा है वो पश्चिमी घाट पर ही कर बैठता है, उसके आगे वो जब आता है तो बहुत हल्का पड़ जाता है। उसी तरीके से बंगाल की खाड़ी से जो आता है तो बंगाल की खाड़ी से आता हुआ जो मानसून है वो वर्षा करता हुआ आता है और राजस्थान तक आते आते काफ़ी हद तक अपनी आर्द्रता खो चुका होता है, तो वो भी बहुत ज़्यादा वर्षा नहीं कर पाता है। लेकिन फिर भी दोनों जो शाखाएं हैं उनमें ज़्यादा जो प्रभावी शाखा होती है राजस्थान में, तो वो कौन सी कम वर्षा करती है? अरब सागरीय मानसून वर्षा कम कर पाती है, क्योंकि बंगाल की खाड़ी से उठा हुआ मानसून शुष्क तो होता है लेकिन फिर भी अरब सागरीय मानसून से ज़्यादा वर्षा करता है। तो आपसे पूछा गया था राजस्थान में कम वर्षा किस शाखा से होती है, तो अरब सागरीय मानसून की जो शाखा है उससे होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में मानसून किस समय तक प्रवेश करता है? राजस्थान में जो मानसून है किस समय तक प्रवेश करता है? तो हमें पता है, हम राजस्थान के निवासी हैं, सामान्यतः जून के अंतिम सप्ताह तक यहाँ पर राजस्थान में मानसून आ जाता है। सामान्यतः जून के अंतिम सप्ताह तक राजस्थान में मानसून आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में आने वाले दक्षिणी पश्चिम मानसून से राजस्थान की कुल वर्षा का कितना प्रतिशत वर्षा राजस्थान में होती है? भारत में आने वाले दक्षिणी पश्चिमी जो मानसून होता है, यानी बंगाल की खाड़ी का मानसून और अरब सागरीय मानसून जो है, उसमें राजस्थान की कुल वर्षा जो होती है, राजस्थान में जो टोटल वर्षा होती है उसका कितना प्रतिशत भाग इस दक्षिणी पश्चिमी मानसून के द्वारा होता है? तो हम क्या है, 95% जो वर्षा होती है, पिचानवे प्रतिशत जो वर्षा होती है वो कहाँ से है? दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बंगाल की खाड़ी के मानसून के राजस्थान तक आने तक शुष्क होने के कारण राजस्थान का कौन सा भाग वर्षा से वंचित रह जाता है? बंगाल की खाड़ी के मानसून के राजस्थान तक आने तक शुष्क होने के कारण राजस्थान का कौन सा भाग वर्षा से वंचित रह जाता है?
बंगाल की खाड़ी का मानसून कहाँ पे वर्षा नहीं कर पाता राजस्थान में? तो देखिए, जब राजस्थान की तरफ आता है बंगाल की खाड़ी से मानसून, तो वो आते आते यहाँ तक काफ़ी हद तक अपनी आर्द्रता खो बैठता है, वो शुष्क हो जाता है, इसी वजह से कम वर्षा होती है। ऊपर से उसके रास्ते में अरावली पर्वतमाला आ जाती है, तो पश्चिमी राजस्थान की तरफ वो भाग पहुँच ही नहीं पाता, तो इसी वजह से पश्चिमी राजस्थान में इसके द्वारा वर्षा नहीं हो पाती है, क्योंकि बीच में अरावली पर्वतमाला आ जाती है और ऊपर से वो काफ़ी हद तक शुष्क हो चुका होता है, तो इस वजह से जो पश्चिमी राजस्थान है वो वर्षा से वंचित हो जाता है। पश्चिमी राजस्थान इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बंगाल की खाड़ी से आने वाले मानसून पवनों से राजस्थान में कहाँ वर्षा सर्वाधिक होती है? बंगाल की खाड़ी से जो मानसून आएगा, वहाँ पवनों से जो पवनें आ रही हैं, मानसून आ रहा है, उसमें राजस्थान में कहाँ वर्षा सबसे ज़्यादा होगी? तो वो है आपका दक्षिणी पूर्वी राजस्थान। यहाँ पर वार्षिक वर्षा औसतन 100 सेंटीमीटर से भी अधिक होती है और दक्षिणी भाग है राजस्थान का और जो पूर्वी भाग है, यहाँ पर दक्षिणी पूर्वी भाग है मुख्यतः, वहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षा यहाँ पर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिमी राजस्थान मरुस्थलीय क्षेत्र जो कहलाता है में औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? पश्चिमी राजस्थान में औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? तो जब हमने वर्षा वितरण पढ़ा था, भारत का वर्षा वितरण, तो हमने देखा था कि जो राजस्थान का कुछ हिस्सा है वो सबसे मतलब कम या अपर्याप्त वर्षा के क्षेत्र में आता है, क्योंकि पश्चिमी राजस्थान में तो वर्षा ना के बराबर होती है। तो आपको पता है यहाँ पे कितनी वर्षा होती है, यहाँ 25 सेंटीमीटर औसतन वर्षा होती है मात्र। जो वार्षिक वर्षा औसतन है पश्चिमी राजस्थान की वो 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है बहुत सारी जगह। तो, तो दक्षिणी पूर्वी भाग में पिचहत्तर से 100 सेंटीमीटर व शेष उत्तर पूर्वी राजस्थान में पचास से 70 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस भाग में सबसे कम वर्षा व वर्षा की अनिश्चितता होती है? राजस्थान का कौन सा भाग है जिसमें सबसे कम वर्षा और वर्षा की अनिश्चितता होती है? तो आप जानते हैं कि पश्चिमी राजस्थानी ऐसा भाग है मुख्यतः, और उत्तर पश्चिमी राजस्थान में भी ऐसी स्थितियाँ देखने को मिलती हैं। तो उत्तर पश्चिमी व पश्चिमी जो राजस्थान है इसमें वर्षा की न केवल कमी होती है बल्कि वर्षा की अनिश्चितता भी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरद ऋतु में प्रारंभ में तापमान बढ़ने का कारण है। शरद ऋतु में प्रारंभ में तापमान बढ़ने का कारण है। देखिए, वर्षा ऋतु के बाद आती है शरद ऋतु। तो जब हम राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान में ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जैसे ही वर्षा आएगी तो वर्षा आने के बाद जो धूल कण हैं, जो कि कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ों के लिए अलग-अलग प्राकृतिक घटनाओं के लिए जिम्मेवार होते हैं, तो क्या होता है जब वर्षा होगी तो वो धूल के कण बैठ जाते हैं, जिससे आसमान साफ होता है।
और ऐसी स्थिति में जो टेम्परेचर है, जो सूर्य की किरणें हैं, वो सीधी पड़ने लगती हैं वहाँ पर, है ना, बीच में कोई रुकावट नहीं होती। ऐसी स्थिति में वहाँ का तापमान एक बार बढ़ जाता है। क्यों होता है? तो इसको हम क्या कहेंगे? आकाश स्वच्छ होना ही इसका सबसे मुख्य कारण बनता है। शरद ऋतु में प्रारंभ में जो तापमान बढ़ता है उसका कारण क्या है? आकाश स्वच्छ होना। और यहाँ का जो टेम्परेचर है वो 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरद ऋतु के प्रारंभ में बढ़े हुए तापमान का कम होने का कारण क्या है? शरद ऋतु में आपने देखा कि टेम्परेचर बढ़ गया। क्यों बढ़ गया? क्योंकि आसमान साफ था। तो अब ये जो कम हो रहा है उसके बाद शरद ऋतु के बाद आपको पता है इसका टेम्परेचर कम होने लगता है। क्यों होता है? क्योंकि जो सूर्य होता है वो दक्षिणार्ध हो जाता है, यानी दक्षिण गोलार्ध की तरफ बढ़ना चालू हो जाता है, या फिर उस साइड उसकी तो किरणें सीधी नहीं पड़ेंगी और ऐसी स्थिति में अपने आप ही वहाँ का टेम्परेचर डाउन होना चालू हो जाता है। तो उत्तरी राजस्थान 20 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, वह दक्षिणी राजस्थान में इस वक्त 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में स्पष्ट वायुदाब निर्मित न होने के कारण किस ऋतु में पवनें शांत रहती हैं व वर्षा नहीं होती? देखिए ये जो क्वेश्चन है ये काफी कंसेप्चुअल है, ये कंसेप्ट को लिए हुए है। राजस्थान में एक ऐसा वक्त आता है मौसम ऋतुओं के मध्य जब इस प्रकार की स्थिति होती है कि जो वायुदाब होता है वो स्पष्ट नहीं हो पाता है। इधर भी उच्च दाब हो रहा है, उधर भी उच्च दाब हो रहा है, कहीं निम्न है तो इधर भी निम्न हो रहा है। तो इस वजह से अस्पष्ट वायुदाब निर्मित होने के कारण वहां पर वर्षा पवनें नहीं चलती हैं और पवनें नहीं चलेंगे तो वर्षा भी नहीं होगी। तो ऐसी स्थिति में क्या है, पवनें भी शांत रहती हैं और वर्षा भी नहीं होती। ये ऋतु कौन सी होती है राजस्थान में? तो वो है आपकी शरद ऋतु। शरद ऋतु के अंतर किसी भी प्रकार का मौसमी परिवर्तन देखने को नहीं मिलता, क्योंकि यह पवनें शांत रहती हैं और वर्षा भी नहीं होती है। और उसका मुख्य कारण क्या है? स्पष्ट वायुदाब निर्मित नहीं होना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की कुल वर्षा का कितना प्रतिशत दक्षिणी पश्चिमी मानसून से प्राप्त होता है? भारत की कुल वर्षा का कितना प्रतिशत दक्षिणी पश्चिमी मानसून से प्राप्त होता है? पूरे भारत की जब हम बात करते हैं तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून है, यानी बंगाल की खाड़ी का मानसून और अरब सागरीय मानसून से जो टोटल वर्षा होती है वो कितनी प्रतिशत है? वो नब्बे प्रतिशत वर्षा केवल दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की कुल वर्षा का कितना प्रतिशत चक्रवातों में शरदकालीन मानसून से प्राप्त होता है? भारत की कुल वर्षा का कितना प्रतिशत चक्रवातों में शरदकालीन मानसून से प्राप्त होता है? यानी जो भूमध्य सागरीय चक्रवातों से उत्पन्न जो वह है या मावठकालीन जो मानसून है, तो ये सब कैसे होता है, कितना प्रतिशत होता है? तो हमने देखा था हमारे भारत में मुख्यतः दो ही प्रकार के मानसून आते हैं, जिसमें से हमने पिछले दक्षिणी पश्चिमी मानसून की बात करी थी तो नब्बे प्रतिशत और बाकी बस शेष बचा वो होता है इसी से, और वो होता है दस प्रतिशत, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य के मकर रेखा पर लंबवत चमकने पर निम्न वायु दाब कहाँ होता है? ये देखिए, ये कंसेप्ट अगर आपने समझा है, क्वेश्चंस आपने अगर सही किए हैं तो इसका जवाब आपको आना चाहिए कि सूर्य के मकर रेखा पर लंबवत चमकने पर निम्न वायुदाब कहाँ होता है। पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि मकर रेखा कहाँ होती है। मकर रेखा कहाँ होती है? दक्षिण गोलार्ध में होगी। दक्षिण गोलार्ध में होगी तो उस वक्त हमारे यहाँ पे क्या होगा? ठंड पड़ रही होगी। तो ऐसी स्थिति में निम्न वायु दाब कहाँ होगा? कहाँ पे होगा? हिंद महासागर क्षेत्र में होगा। ऐसी स्थिति में कहाँ पर होगा? हिंद महासागर क्षेत्र में होगा और हमारे यहाँ पर मावठ का सीजन चल रहा होगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य के कर्क रेखा पर लंबवत चमकने पर भारत में निम्न वायुदाब कहाँ होता है? सूर्य के कर्क रेखा, रेखा पर लंबवत चमकने पर भारत में निम्न वायुदाब कहाँ होता है? तो जब कर्क रेखा है कहाँ पे है? उत्तरी गोलार्ध में है और हमारे भारत के लगभग मध्य से भी निकल रही है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? जब लंबवत होगी कर्क रेखा पर सूर्य की स्थिति तो वहां पर गर्मी हो रही होगी और ऐसी स्थिति में यहाँ पर टेम्परेचर ज्यादा होने से वायु दाब भी यहाँ पर निर्मित होने लगेगा निम्न। तो भारत का जो उत्तरी भाग है वहां पर निम्न वायु दाब निर्मित हो रहा होता है। तो बच्चों इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।